चले अगली खबर के उरुप करते हैं जो धौलपर जिलिस है जहां पर आप सुपी को बता दूँ कि अग्यात कारणों के चलते वे फल मंडी में आख रखते हैं इससे भारी नुक्सान तो हुआ ही लेकिन इस नुक्सान का नुमान लगबग 40 लाख रुपय का बताया जा रहा साथ ही काफी व्यापारी इससे हताहत होते वे नजर आए है और ये कई प्रकार के फलो के कैरेट भी चलते वे नजर आए हैं तो दिखाते हैं इसी पर ये रिपोर्ट की किस प्रकार से नुक्सान हुआ आग के बीचे की कारण क्या कुछ थे और आग के ऊपर काबू पाया पाया या नहीं पाया गया देखें हमारी ये special board धौलबुर के अंदर बीती रात करीब 10.30 बजे अज्यात कारणों के चलते वे फल मंडी में आग लगने से व्यापारियों को तबाह कर दिया है आग से फल मंडी तबाह होने से व्यापारियों का करीब 40 लाग के फल जल करके नुपसान हुआ है बीती रात को निहालगन स्थाना शेतर की फल मंडी में ग्यात करणों के चलते वे आग लग दे पल भर में आग ने इतना भयाना ग्रूप लिया कि लोगों की डूप आप दे रियाईशे इलाके में आग लगने से लोग घरों से बाहर निकल गए इलाके में आसपास धैशत का माहूल भी बन गया और अब हाथसे की सूचना अगनी शमन को दी गए मौके पर पहुची अगनी शमन की गाड़ी से स्थानीय लोगों की द्वारा कड़ी मशक्कत कर आग को बुझाने के प्रयास किये गए करीब दो गंटे की मशक्कत के बाद में आग को बुझाया गया आग हाथसे में आम, अनार, मौसमी, पपीता, सेव, केला, नारियल, कीवी, अनास पती, अननास, अधी, फलो की, क्रेट, जल करके खाख हो गई है मौके पर पहुची प्रिशाशन की टीम ने आग से हालतों का जायजा लेकर के नुकसान का सर्वे भी शुरू कर दिया आग हाथसे में रहमत खान, बशीर खान, मौमत, शाहिद, सल्मान, राजु मंगल एवं अजमत का करीब 40 लाग का नुकसान हो गया है नगर परिशत के सवापती प्रतिनेदी निशान चौतरी ने बताया कि आग हाथसे के जाज की जाएगी और नुकसान का सर्वे कर व्यापारियों को पूँचा दिलाने की कारवाई भी की जाएगी साधी रात में अच्चानक आग लगने से रियाईशी लागो होने के कारण लोगों में धहशत फैल गई है लोग घरों से निकल करके भागने चले चारु तरफ चीक पुखार का माहोल था दमकल गाड़ी पहुचने से पूर आसपास के लोगों ने निजी सादनों के द्वारा आग को बुझाने के प्रयास भी की और दो घंटे की मशकत के बाद में दमकल गाड़ी पहुचने पर आग पर काबू पाया गया है महीं फल मंडी में अज्याद करणों के चलते लगी आग ने साथ व्यापारियों को पूरी तरह से तबाह कर दिया फल व्यापारी रहमत खान का कहना है कि वर्तमान समय फल सीजन का चल रहा था आम अनार पभीता से मौसमी अननास कीवी अनासपती तरबूज एस्टोवरी आलू बुखारा आदी फल की क्रेट जलकर के राख हो गई है और इसके लावा दुकाने भी पूरी तरह से चल करके राख हो गई और व्यापारियों के मताबिक करीब 40 लाख रुके कर नुकसान हुआ है व्यापारी प्रिशासन और सरकार से मौवज़ी की मांग भी कर रहे है आज इस फल मंडी में जो आग लगी है तो बहुत ही दुर्वाग के पूरे है दुख की बात है पूरे दौलपूर सहर के दुख की बात है और मैं इस बात पे अफसोस जाहर करता हूँ कि ये आग लगी और इसको भुजाने में चो टाइम लगा उस टाइम पर लोगों का नुकसान हो चुका था मैं सरकार से अपील करूँगा इनका प्रस्ता पहुचाने के आप प्रयास पूरा करेंगे कि इनको कुछ ना कुछ मदद मिल सके और मेरी योर से मेरी नगर परसदगी योर से और पूरे प्रसासन है पूरी मुस्तेदी से रात में यहां खड़े होके और पूरी कॉलोनिय अवासी के जन सहयोग से अमने आग हो जाने पर पूरा काबू पाया है और अभी तो आग भुज गई है पर जिल लोगों की भी हानी हुई है नुकसान हुआ है उसके लिए मैं खेद व्यक्त करता है फिलाल देश और दिने की तमाम बड़ी खबरों के लेता ही बने रहे हैं नीज़ाइकें के साथ नमश्वार